नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा और आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आपका हमारे इस खास प्रोग्राम में। आज मैं अपने प्रोग्राम में बात करने वाला हूं कपिल सिब्बल की, कांग्रेस नेता कपिल सिब्बल की। कांग्रेसी नेता कपिल सिब्बल ने pm modi पर आरोप लगाया। कपिल सिब्बल का कहना है कि दुनिया के सबसे महंगे चौकीदार हैं pm modi. सिब्बल ने कहा, दुनिया के सबसे महंगे चौकीदार अपने प्रधानमंत्री हैं। आवास और हवाई यात्रा जैसी सुविधाएं लेते हैं। ये चौकीदार का काम होता है, ये चौकीदार का काम होता है। कांग्रेस नेता कपिल सिब्बल ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दुनिया का सबसे महंगा चौकीदार बताया। सिब्बल ने कहा, दुनिया के सबसे महंगे चौकीदार अपने प्रधानमंत्री हैं। आवास और हवाई यात्रा जैसी सुविधाएं लेते हैं। ये चौकीदार का काम करते हैं। क्या वो बताएंगे कि उनकी निगरानी में बैंक घोटाला क्यों हुआ? 390 करोड़ में एक बैंक घोटाले की चर्चा के दौरान कांग्रेस नेता ने यह बात कही। सीबीआई ने, अ, बीते दिनों दिल्ली के द्वारकादास सेठ इंटरनेशनल ज्वेलर के खिलाफ 390 करोड़ रुपए का बैंक फ्रॉड केस दर्ज किया। इस बारे में सिब्बल ने कहा, द्वारकादास के खिलाफ अगस्त 2017 तक एक शिकायत दर्ज करवाई गई थी, लेकिन हैरत की बात यह है कि फरवरी 2018 में मुकदमा दर्ज किया गया। क्या है द्वारकादास सेठ का मामला? ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स ने 16 अगस्त 2017 को द्वारकादास सेठ इंटरनेशनल ज्वेलर के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई। बैंक ने अपनी शिकायत में कहा कि ज्वेलरी कंपनी के मालिक और उनके परिजनों का पिछला 10 महीने का कोई अता पता नहीं है। पंजाब नेशनल घो-, अ, जो बैंक घोटाले के ठीक बाद ओबीसी में 390 करोड़ के इस घोटाले का पता चला है। ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स में 390 करोड़ का पता चला है। देखिए, चुटकी ली है कपिल सिब्बल ने, आपकी चौकीदारी ने कैसे कैसे भागे घोटालेबाज। सिब्बल ने कहा, pm modi यूपीए सरकार के दौरान भ्रष्टाचार के कई आरोप लगाते रहे। उसी में 176 लाख करोड़ रुपए का टू जी स्पेक्ट्रम घोटाला का आरोप भी है, जबकि बैंक घोटाले पर वो चुप हैं, जो कि देश का असली नुकसान है। कांग्रेस नेता ने कहा, कई दिनों तक चुप्पी साधने के बाद उन्होंने कहा कि सारे घोटालेबाज पकड़े जाएंगे और देश लाए जाएंगे। असल सवाल यही कि आपके चौकीदार रहते घोटालेबाज देश छोड़ भाग कैसे? कहना है कि आपने चौकीदारी सही नहीं की या आप चौकीदार सही नहीं है, ये कहना है कपिल सिब्बल का। कपिल सिब्बल कहते हैं कि आपकी चौकीदारी में बड़े-बड़े उद्योगपति पैसा निकाल रहे हैं, बैंक से इतना बड़ा घोटाला कर रहे हैं और आपकी चौकीदारी धरी की धरी रह जाती है और आप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहते हैं। हाल फिलहाल घोटाले की कई खबरें आने के बाद केंद्र सरकार बैकफुट पर दिख रही है। विजय माल्या का हल्ला अभी थमा नहीं था कि nirav modi का पीएनबी घोटाला सामने आ गया। इस बीच रोटोमैक घोटाला और उसके बाद द्वारकादास सेठ घोटाले ने सरकार की काफी किरकिरी कराई है। जी हाँ, देखिए, पहले विजय माल्या, उसके बाद nirav modi. 11,400 करोड़ का घोटाला करने वाले nirav modi ने बड़ी आसानी से घोटाला किया। बताया जा रहा है कि सरकार की संलिप्तता में यह घोटाला हुआ और सरकार की आंखों में धूल झोंककर nirav modi विदेश फरार हो गए। जो सरकार कहती थी न खाऊंगी न खाने देंगे, लेकिन उसी सरकार के अंतराल में जो बड़े-बड़े उद्योगपति हैं वो घोटाला कर भी रहे हैं, खा भी रहे हैं और देश छोड़कर विदेश भी फरार हो रहे हैं। सबसे बड़ी बात तो यह है कि nirav modi की अगर मैं बात करता हूं तो nirav modi को इस बात का अंदेशा पहले से हो गया था कि उनके ऊपर शिकंजा कसा जाएगा और ऐसे में nirav modi ने वक्त रहते बड़ा फैसला लिया और वो देश छोड़कर फरार हो गए। जी हाँ, अगर मैं बात करूं nirav modi की जो संपत्ति है, ईडी छापेमारी कर रही है, छापेमारी जारी है और nirav modi के कई जो ऑफिस हैं और जो कई बड़े शोरूम हैं वहां पर ईडी ने छापेमारी की है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल तो ये उठता है कि जो सरकार कहती थी न खाऊंगे न खाऊंगी न खाने देंगे, और बाकायदा pm modi ने भी कहा था अपने भाषण में कि हमारी सरकार में हम ना खाते हैं और ना किसी को खाने देंगे। तो वाकई में ये बहुत ही हैरानी वाली बात है कि इस तरह nirav modi ने इतना बड़ा घोटाला किया। रोटोमैक कंपनी के जो मामला सामने आया, घोटाले का सामने आया, और एक और नया घोटाला जो है सामने आया है जिसमें द्वारका देश, द्वारकादास सेठ का मामला है। तो कुल मिलाकर यह है कि 4 साल के अंतराल में बड़े-बड़े उद्योगपतियों ने, पैसे वालों ने घोटाला किया, गबन किया, पैसे खाए और सरकार चुप रही। 4 साल तक सरकार सोती रही, जब मामला उठा तब सरकार जागी और एक्शन लिया।
तो देखिए, चार साल का चार साल के अंतराल की अगर बात करते हैं, बेरोजगारी का मुद्दा उठाया क्या, उस पर खूब हंसा सरकार ने, खूब जो है उस पर कह सकते हैं उसका मजाक उड़ाया, बेरोजगार युवाओं का मजाक उड़ाया, जो लोग जिनके पास रोजगार नहीं है, जिनके पास बड़ी बड़ी डिग्रियां हैं लेकिन उनके पास काम नहीं है, उनका मजाक उड़ाया गया। जी हाँ, pm modi ने रोजगार के नाम पर पकौड़े बेचने की जो बात कही थी उसको लेकर सरकार घिर गई थी। इतना ही नहीं, देश के युवा वर्ग के लोग भी इस बात से काफ़ी नाराज़ हो गए थे कि उनके पास इतनी बड़ी बड़ी डिग्रियां हैं, इतनी मेहनत से उन्होंने पढ़ाई की है, तो क्या अब वो रास्ते पर ठेली लगाकर चाय और पकौड़ा बेचेंगे? जी हाँ, ये मामला तब और तूल पकड़ लिया जब अमित शाह ने भी इस बात का समर्थन कर दिया। तो कुल मिलाकर देखिए, जिस तरह से रोजगार के नाम पर pm modi ने इंटरव्यू दिया था, उससे कहीं ना कहीं साफ अंदेशा लग गया था कि pm modi भी चाहते हैं कि देश का हर जो नौजवान है, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो ठेली लगाए, पकौड़ा बेचे, और वो रोजगार की श्रेणी में आता है। इतना ही नहीं, pm modi ने यहाँ तक भी कहा था कि ये रोजगार की श्रेणी में आता है और पकौड़े बेचने से पकौड़े बेचना कोई बुरा काम नहीं है। तो हालांकि pm modi ने ये बयान दिया था और उनकी इस बयान से काफ़ी किरकिरी हुई थी। और जिस तरह से अब घोटाला सामने आ रहा है, अभी तक कई घोटाले सामने आए हैं और सरकार की किरकिरी हो रही है। तो देखिए, जनता जनार्दन होती है, जनता सब कुछ जानती है और चार साल के अंदर केवल कुछ काम हुआ तो वो है घोटाले का, घोटालेबाजी हुई। लेकिन आपको मैं बता दूं कि 2019, जी हाँ, जो मेरे पास रिपोर्ट है, 2019 का लोकसभा चुनाव नज़दीक है और ऐसे में ये मुद्दे सरकार को गिरा सकती हैं, सरकार की नैया डुबो सकती हैं। और वक्त रहते सरकार ने कोई बड़ा एक्शन नहीं लिया, रोजगार के बढ़ावे के लिए कोई बड़ा कदम नहीं उठाया, शिक्षा के बढ़ावे के लिए कोई बड़ा कदम नहीं उठाया और जो आरोपी हैं, जो भ्रष्टाचारी हैं, इन पर कोई कड़ा एक्शन नहीं लिया, तो सरकार की नैया डूब सकती है, बीजेपी की नैया डूब सकती है और 2019 में बीजेपी की जीतने की संभावनाएं बहुत मुश्किल हो सकती हैं और ये कांग्रेस के लिए बड़ा फायदा हो सकता है। जी हाँ, अगर मैं विपक्ष की बात करूँ तो कांग्रेस कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष राहुल गांधी ने अपना बैकफुट मजबूत कर लिया है, अपनी जो छवि है उसको बेहतर ढंग से सुधार ली है और बहुत ही तरीके से वो बोल रहे हैं, बहुत अपनी भाषा शैली पर संयम रखते हुए बातचीत कर रहे हैं। तो देखिए, जिस तरह से कांग्रेस को बैठे बिठाए मुद्दा मिल जा रहा है, तो ये बीजेपी के लिए बहुत कह सकते हैं दुखद संकेत है। अगर ऐसे ही रहा तो 2019 ही नहीं, इस साल जो जिन राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने हैं वहां भी बीजेपी की नैया डूब सकती है और मोदी लहर फीकी पड़ सकती है। जी हाँ, अगर बात करूँ 2019 के लोकसभा चुनाव की तो जिस तरह से देखिए सरकार ने जीएसटी लागू किया, नोटबंदी की और साथ ही साथ जो है बजट जब पेश किया गया तो मिडिल क्लास के लोगों के लिए कोई सुविधाएं नहीं थी। तो ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं जनता के दिलों में घर कर गई हैं। जिस तरह से जीएसटी लागू किया गया उससे लोगों को बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ा। व्यापारी वर्ग के जो लोग हैं उन्हें काफ़ी नुकसान हुआ, उनका धंधा चौपट हो गया। तो व्यापारी वर्ग के लोग बीजेपी से काफ़ी खफा है। अगर मैं बात करता हूँ जिस तरह से जो है मिडिल क्लास लोगों के लिए बजट में कुछ नहीं किया गया और सरकार ने केवल बड़े जो उद्योगपति लोग हैं उनके लिए बजट में कई स्कीमें निकाली। तो ये सब चीज़ें देखिए इस और इशारा करती है कि सरकार किस तरह से अपनी लापरवाही बरत रही है, किस तरह से सरकार ने चार साल के अंदर लोगों को धोखा दिया है। तो ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं बीजेपी को डुबो सकती हैं। और अगर बात करें 2019 के लोकसभा चुनाव की तो बीजेपी अब की बार हार सकती है। जी हाँ, इस बात के कयास लगाए जा रहे हैं। बहरहाल ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि 2019 का लोकसभा चुनाव कौन जीतेगा, लेकिन सभी लोगों की टिकाएं इस बात, निगाहें जो है इस बात पर टिकी हैं कि आखिरकार कौन सी पार्टी अब की बार सरकार में आती है। इस बात का फैसला तो जनता ही करेगी कि किस सरकार को जो है लाना है और किसे नहीं। बहरहाल आज के इस प्रोग्राम में इतना ही, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।
Subscribe and press the bell icon for latest update.